नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UTTRAPATH CLASSES में। दोस्तों आज हाथी एनिमल पर चर्चा करेंगे, क्योंकि हाथी जो ऐसा जानवर है यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है CTET में। तो दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ से और इस क्लास पर। दोस्तों अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिल देख लेते हैं। हाथी ज़मीन पर रहने वाला ये विशाल आकार का प्राणी है। ज़मीन पर रहने वाला सबसे विशाल स्तनपायी है। यह एलिफेंटिडी कुल और प्रोबोसिडिया सीडिया प्रोबो प्रोबोसिडिया गण का एक प्राणी है, जो एलिफेंटिडी कुल में केवल दो प्रजातियां जीवित हैं, एलिफस तथा लाक्सोडांटा दो हैं। तीसरी प्रजाति प्रजाति जो है मैमथ विलुप्त हो चुकी है। जीवित दो प्रजातियों के तीन जातियां पहचानी जाती हैं। लाक्सोडांटा जो है प्रजाति दो जातियां इसमें से अफ्रीकी खुले मैदानों का हाथी अन्य नाम जैसे बुश या सवाना हाथी, अफ्रीकी जंगलों में जो हाथी हैं। एलिफस जाति का भारतीय एशियाई हाथी। हालांकि कुछ शोधकर्ता दोनों अफ्रीकी जातियों को एक ही मानते हैं, अन्य मानते हैं। पश्चिमी अफ्रीका का हाथी चौथी जनजाति है या चौथी जाति है। एलिफेंटिडी की बाकी सारी जातियां और प्रजातियां विलुप्त हो गई हैं। अधिकतम तो पिछले हिमयुग में ही विलुप्त हो गई थी। हालांकि मेमथ का बौना स्वरूप सन 2000 ईसा पूर्व तक जीवित रहा है। आज हाथी जमीन का सबसे बड़ा जीव है। हाथी का गर्भकाल बाईस महीने होता है। कितना होता है? बाईस महीने, जो कि जमीनी जीवों में सबसे लंबा होता है। जन्म के समय हाथी का बच्चा जो होता है करीब एक सौ चार किलो का होता है। नोट कर लेना। हाथी अमूमन पचास से सत्तर वर्ष तक जीवित रहता है। नोट कर लेना ये भी। इसकी दीर्घायु बयासी वर्ष तक दर्ज की गई है। और आज का दर्ज किया गया सबसे विशाल हाथी सन उन्नीस सौ पचपन ईसा पूर्व में अंगोला में मारा गया था। इस नर का वजन जो लगभग था दस हज़ार नौ सौ किलोमीटर किलोग्राम था और कंधे तक की ऊंचाई थी तीन दशमलव छियानवे मीटर थी, जो कि एक सामान्य अफ्रीकी हाथी में लगभग एक मीटर ज़्यादा थी। इतिहास में सबसे छोटे हाथी यूनान में क्रीट द्वीप में पाए जाते हैं और पाए जाते थे। वो गाय के बछड़े तथा सुअर के आकार के होते हैं। एशिया सभ्यताओं में हाथी बुद्धिमत्ता का प्रतीक माना जाता है और अपनी स्मरण शक्ति द्वारा बुद्धिमानी के लिए प्रसिद्ध है।
जहाँ इनकी बुद्धिमानी डॉल्फिन तथा वनमानुषों के बराबर मानी जाती है। पर्यवेक्षण से पता चला है कि हाथी का कोई प्राकृतिक परभक्षी नहीं होता है। हालाँकि सिंह का समूह शावक या कमज़ोर जीव का शिकार करते देखा गया है। अब यह मनुष्य की दखल तथा अवैध शिकार के कारण संकट में है। जैसा कि देख रहे हो दोस्त, ये रहा हाथी और ये किस जगत का है? पशु जगत का। संघ इसका रज्जुकी है, उपसंघ है कशेरुकी जंतु का है, वर्ग इसका स्तनपायी है और गण है इसका प्रोबोसिडिया। कुल जो है एलिफेंटिडी हाथी परिवार गिरे अठारह सौ इक्कीस। एशियाई हाथी हल्के स्लेट रंग के होते हैं। नोट करना ये भी कि कलर किसका होता है, किस, किस कलर के होते हैं, तो स्लेटी कलर का होता है। इनके केवल कानों और सूंड में रंज रंजकता क्षीण होती है। बड़े नर अमूमन पाँच पाँच हजार किलो वजनी होते हैं, लेकिन श्रीलंका हाथी जितने ही ऊँचे होते हैं। सुमात्राई हाथी की रंजकता अन्य एशियाई हाथियों की तुलना में कम क्षीण होती है तथा सिर्फ कानों पर गुलाबी धब्बे होते हैं। सूंड हाथी की नाक और उसके ऊपरी होंठ की संधि और लंबी हो जाने के कारण यह हाथी का सबसे महत्वपूर्ण तथा कार्यकुशल अंग बन गई है। अफ्रीकी हाथियों की सूंड में छोर में दो उंगली उंगलीनुमा उभार होते हैं, जबकि एशियाई उंगलियों में केवल एक ही उभार होता है। एक तरफ से हाथी की सूंड इतनी संवेदनशील होती है कि घास का एक तिनका भी उठा लेती है, तो दूसरी तरफ इतनी मजबूत भी होती है कि पेड़ की टहनियाँ भी उखाड़ ले। अधिकांश शाकाहारी पशुओं में दांतों पशुओं के दांतों की संरचना इस प्रकार की होती है कि वह पौधे के विभिन्न भागों को काट फाड़ सकें, जबकि हाथियों में बीमार और बहुत छोटे बच्चों के अलावा हाथी पहले अपनी सूंड से खाना फाड़ता और फिर उस निवाले को अपने मुँह में पहुंचाता है। वह सूंड के द्वारा घास चरता है या फिर ऊपर पेड़ से पत्तियाँ, फल या समूची शाखाओं तोड़ लेता है। अगर पेड़ में भोजन उसकी सूंड की पहुँच से परे है तो हाथी अपनी सूंड पेड़ के तने या शाखा में लपेटकर जोर से झिझोका झिझोड़ता है ताकि फल इत्यादि नीचे टपक जाए या कभी कभी पूरे का पूरा पेड़ ही उखाड़ देता है।
हाथी सूंड का इस्तेमाल पानी पीने के लिए भी करता है। हाथी पहले अपनी सूंड में एक बार करीब चौदह लीटर पानी खींच लेता है, नोट करना, और फिर इसे अपने मुँह में उड़ेल लेता है। नहाने के लिए भी हाथी इसी विधि का इस्तेमाल करता है। बाद में अपने गोले शरीर में हाथी सूंड में मिट्टी छिड़क लेता है, जो सूख कर उसकी त्वचा के ऊपर पपड़ी के रूप ले लेती है और उसकी तेज धूप परजीवियों की सुरक्षा करती है। अन्य स्तनपाइयों की तरह सिवाय इंसान और वनमानुष के जिन्हें सीखना पड़ता है, हाथी भी बहुत अच्छा तैराक होता है। तैरते समय हाथी अपनी सूंड का इस्तेमाल स्नॉर्कल की तरह करता है। सूंड हाथी के सामाजिक कार्यकलापों के ऊपर भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। संबंधी अपनी सूंड को एक दूसरे से लपेटकर अभिवादन करेंगे, जैसा मानुष हाथ जोड़कर हाथ हाथ मिलाकर करते हैं। इसका इस्तेमाल वह खेल करते हुए कुश्ती में मिलन से पहले माँ तथा बच्चे के संबंध में तथा अन्य कार्यकलापों में भी करते हैं। उठी हुई सूंड चेतावनी तथा या धमकी हो सकती है, जबकि सिर नीचे करके झुकी हुई सूंड समर्पण का संकेत हो सकती है। दुश्मन को हाथी अपनी सूंड से लपेटकर फेंक सकते हैं। हाथी की सूंड में मानुष से कई गुना अधिक घ्राण शक्ति होती है और वह अपनी सूंड के ऊपर उठाकर दाहिने बाएँ समुद्री दूरबीन परिस्कोप परिस्कोप की तरह लहराकर अपने खाद्य स्रोत, मित्र या शत्रु का पता लगा लेता है। बात करें हाथी के दांत की, तो हाथी के दांत जो होते हैं उसके दूसरी दूसरी ऊपरी छेदक दांत होते हैं। हाथी दांत हाथी के जीवन काल में निरंतर बढ़ते रहते हैं। नोट करना, यह एक वयस्क नर के हाथी दांत लगभग एक वर्ष में अठारह सेंटीमीटर की दर से बढ़ते रहते हैं। हाथी दांत पानी, लवण तथा मूल खोदने के काम आते हैं। उसके अलावा पेड़ों की छाल छीलने और अपने लिए रास्ता तैयार करने में भी हाथी का दांत बड़ा योगदान होता है। इसके अलावा हाथी दांत अपनी परिधि जताने के लिए पेड़ों में निशानदेही के लिए तथा कभी कभार अस्त्र शस्त्र के लिए भी इस्तेमाल में लाए जाते हैं। जैसे मनुष्य दायां बायां हाथ का इस्तेमाल करने वाला होता है, इसी प्रकार हाथी भी आमतौर पर दायां बायां हाथी दांत इस्तेमाल करता है। मुख्य हाथी दांत अमूमन थोड़ा छोटा हो, होता है और उसके छोर कुछ गोल होते हैं, क्योंकि उस हाथी दांत का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ होता है। नर और मादा अफ्रीकी हाथी के लंबे हाथी दांत होते हैं, जो वयस्क अवस्था में तीन मीटर तक लंबे और पैंतालीस किलो तक वजनी हो सकते हैं। एशियाई हाथियों में सिर्फ़ नर और लंबे हाथी दांत होते हैं, मादा के बहुत छोटे या अमूमन नहीं होते हैं। एशियाई नर के अफ्रीकी नर जितने लंबे हाथी दांत हो सकते हैं, लेकिन वे बहुत पलते और हल्के होते हैं, पतले और हल्के, पतले और हल्के होते हैं। आज तक सबसे वजनी उनतालीस किलो का आंका गया है। हाथी दांत में नक्काशी सरलतापूर्वक हो जाती। अंततः कलाकारों ने इसे महत्वता दी है, जिसके कारण भारी संख्या में विश्व में हाथियों का विनाश हुआ है। हाथी दांत की बात करें, अन्य स्तनपायियों की तुलना में हाथी के दांतों की रचना बिल्कुल अलग होती है। पूरी उम्र भर उनके अट्ठाईस दांत होते हैं। यह एक दो ऊपरी द्वितीय छेदक हाथी दांत कहलाते हैं। हाथी दांत में हाथी दांत से पूर्व विकसित दूध के दांत दूध के दांत वारा अग्र चवर्णक जबड़े के हर तरफ़ तीन होते हैं। वारा चवर्णक जबड़े के हर तरफ़ तीन होते हैं। आगे बात करें अन्य स्तनपाइयों के विपरीत जिनके दूध के दांत झड़ने के बाद स्थायी दांत आ जाते हैं, हाथी के दांत निरंतर बदली होते रहते हैं। लगभग एक वर्ष की आयु में हाथी दांत के अग्रणी अग्रगामी जिसे बोलते हैं दूध के दांत झड़ जाते हैं और हाथी दांत उगने लग जाते हैं। किंतु चबाने वाले दांत अग्र चवर्णक तथा चवर्णक एक हाथी की आयु में करीब पाँच बार या बहुत बिरले ही छह बार बदली होते हैं। एक बार में केवल चार चबाने वाले दांत अग्र चवर्णक तथा अथवा चवर्णक एक एक दोनों जबड़े के दोनों तरफ़ प्रयोग में लाए जाते हैं। यह केवल दो भी दो क्योंकि जबड़े के हर हिस्से में दूसरा दांत पहले को बदली कर रहा होता है। मानव दांतों के विपरीत पक्के दांत दूध के दांतों के ऊपर की तरफ़ से नहीं धकेलते हैं, वरन नए दांत मुख्य मुख के पिछले भाग में उगते हैं तथा पुराने दांतों को आग, आगे की तरफ़ धकेलते हैं, जहाँ पुराने दांत टूट टूट गिर जाते हैं। अफ्रीकी हाथियों में जन्म से ही चबाने वाले दांतों का पहला समूह सट अग्र चवर्णक मौजूद होता है। जब शावक दो वर्ष का होता है तो दोनों जबड़ों के दोनों तरफ़ का पहला चबाने वाला दांत गिर जाता है। यही प्रक्रिया दूसरे चबाने वाले दांतों के समूह के साथ छः वर्ष की आयु में होती है। तेरह से पंद्रह वर्ष की आयु तक तीसरा दांतों का समूह भी ज़्यादा रहता है तथा चौथा समूह अट्ठाईस वर्ष की आयु में झड़ जाता है। पांचवा समूह हाथी की चालीस वर्ष की आयु तक चलता है। कदाचित बात करें तो छठा समूह हाथी के जीवन के अंत तक चलता है। यदि हाथी साठ वर्ष की आयु से अधिक जीवित रह जाता है तो चवर्णक का आखिरी समूह भी घिस घिस कर ठुंड भर रह जाता है तथा हाथी भली भांति खा भी नहीं सकता है। बात करें त्वचा की तो हाथियों को बोलचाल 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 की भाषा हाथी अपने मूल वैज्ञानिक वर्गीकरण से कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है मोटी चमड़ी और जानवरों से एक हाथी की त्वचा 25 सेंटीमीटर तक मोटी होती है। इसके शरीर का अधिकांश भाग अत्यंत कठोर होता है, हालाँकि मुँह और कान के भीतर के चारों ओर त्वचा काफ़ी पतली होती है। आमतौर पर यह एशियाई हाथी की त्वचा अपने अफ्रीकी रिश्तेदार से अधिक बाल होते हैं। युवा हाथी में यह फर्क अधिक नजर आता है। एशियाई शावकों की त्वचा अमूमन कत्थई रंग के बालों से ढकी रहती है। उम्र के साथ बाल गाढ़े रंग के होने के साथ साथ कम होने लगते हैं, लेकिन इसके लेकिन उसके सिर और पूंछ में वह सदा रहते हैं। हाथी ये तो स्लेटी रंग के होते हैं, लेकिन अफ्रीकी हाथी अलग अलग रंग की, की मिट्टी में लौटकर लाल या भूरे रंग के प्रतीक होते हैं। गीली मिट्टी में लौटने हाथी समाज की दिनचर्या का एक अभिन्न अंग होता है। न केवल लौटना समाजीकरण के लिए अहम है, बल्कि मिट्टी धूप रोधक का काम भी करती है और इसकी त्वचा को पराबैंगनी किरणों से बचाती है। हाथी की त्वचा कठोर और मजबूत संवेदनशील होती है। यदि वह नियमित रूप से मिट्टी का स्नान ना करें तो उसकी त्वचा को जलने से, कीट दंश से और नमी निकल जाने से काफ़ी नुकसान हो सकता है। मिट्टी में लौटने से त्वचा को हाथी के शरीर का तापमान नियंत्रित करने में।